Hello cyber worms, welcome back. मैं हूं अनिल यादव और आप देख रहे हैं cyber guard powered by NeatRoots। और आज की इस वीडियो के अंदर हम देखने वाले हैं top 10 Kali Linux hacking tools के बारे में। So without making any delay let's continue. तो बेसिकली ये वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि आखिर Kali Linux क्या है। Kali Linux एक तरह का ऑपरेटिंग सिस्टम है जो कि पेनिट्रेशन टेस्टर और हैकर्स प्रीफरली यूज करते हैं, क्योंकि ये आपको फुल एक्सेस देता है कि आप यहाँ पर कोई भी टूल्स रन कर सकते हैं या फिर उनको यूज करके एक्सप्लॉइट कर सकते हैं। तो आपको यहाँ पर Kali Linux के अंदर 350 प्लस टूल्स मिलते हैं जिसका यूज करके आप एक्सप्लॉइट कर सकते हैं। बट यहाँ पर हम इसके अंदर जो top 10 hacking tools हैं उनके बारे में जानने वाले हैं। सो यहाँ पर सबसे पहले हमारे लिस्ट में आता है Nmap, जो कि एक open source network scanning tool है और इसकी मदद से आप नेटवर्क के अंदर जितने भी डिवाइसेस कनेक्टेड रहते हैं उनको आइडेंटिफाई कर सकते हैं और इसी तरह से जितने भी होस्ट और सर्विसेज उस नेटवर्क के ऊपर रन कर रही हैं उन सबको भी लिस्ट कर सकते हैं। और इसी तरह से आप इसकी मदद से पोर्ट स्कैनिंग भी कर सकते हैं, जिसके अंदर आप जितने भी पोर्ट्स ओपन है उस होस्ट के अंदर उसको फाइंड कर सकते हैं और इसी तरह से जितने भी सर्विसेज रन कर रही हैं और जितने भी पोटेंशियल वल्नरेबिलिटीज वहाँ पर हैं उन सबको भी फाइंड कर सकते हैं। और इसी तरह से आप यहाँ पर सर्विस वर्जन डिटेक्शन, उसके बाद ऑपरेटिंग सिस्टम डिटेक्शन और सिक्योरिटी ऑडिटिंग जैसे बहुत सारे ऐसे चीज़ें परफॉर्म कर सकते हैं जिससे कि आपको वल्नरेबिलिटीज फाइंड करने में मदद मिल सकती है। और जैसे कि आप लोगों को पता ही होगा, अगर आप कहीं पर बग बाउंटी कर रहे हैं या फिर बग हंटिंग कर रहे हैं किसी वेबसाइट के ऊपर, तो वहां पर अगर आपको उसके अंदर वल्नरेबिलिटीज निकालनी है तो उससे पहले आपको जानना होगा कि कैसे ये वेबसाइट रन कर रही है या फिर कैसे ये वेबसाइट बनी हुई है। तो इन सारी चीज़ों के लिए हम Nmap का यूज करते हैं। सो आप मान सकते हैं कि ये one of the most powerful hacking tool है। तो अगर आपको Nmap के बारे में जानना है या फिर सीखना है तो उसके लिए आप क्या कर सकते हैं, सिंपली इसके डॉक्यूमेंटेशन को चेक कर सकते हैं nmap.org के अंदर जा करके, या फिर आप सिंपली अपने Kali Linux को ओपन करके वहाँ पर nmap hyphen hyphen help type करके एंटर कर सकते हैं, जिसके बाद आपको इसके सारे डॉक्यूमेंटेशन मिल जाएंगे। आप वहाँ से सिंपली सीख सकते हैं, या फिर मैंने इसके ऊपर एक ऑलरेडी वीडियो बना रखा है जो कि हमारे यूट्यूब चैनल पर अपलोडेड है, आप वहाँ पर भी जा करके इसको सीख सकते हैं। और अब मूव करते हैं अपने नेक्स्ट टूल के ऊपर जो कि हमारा बर्पसूट। बर्पसूट को आप एक तरह का हैकर्स के लिए ब्रह्मास्त्र मान सकते हैं क्योंकि ये मल्टीपर्पज के लिए यूज होता है। यहाँ पर आप इसकी मदद से स्कैनिंग भी कर सकते हैं, वल्नरेबिलिटी असेसमेंट भी कर सकते हैं और उसके बाद एक्सप्लॉयटेशन भी कर सकते हैं। मतलब सिंपली आप समझ सकते हैं कि एक ही टूल के अंदर आपको बहुत सारे ऐसे फंक्शनिंग मिल जाते हैं और आप इसकी मदद से वेब वल्नरेबिलिटी स्कैनिंग भी कर सकते हैं, जिसके अंदर आपको SQL injection, cross site scripting और ऐसे बहुत सारे वल्नरेबिलिटीज स्कैनर मिल जाते हैं, जिसकी वजह से आपको कहीं और पर जाने की जरूरत नहीं पड़ती है। आप सिंपली एक ही टूल की मदद से सारी चीजें परफॉर्म कर सकते हैं या फिर मान लो वेब पेन टेस्टिंग कर सकते हैं। और आपको इसके अंदर proxy server, spidering, intruder, repeater, sequencer, decoder और उसके बाद comparer, extensibility, collaborator client, session handling, scanner जैसे बहुत सारे ऐसे फंक्शंस मिल जाते हैं जो कि आपको बहुत ज्यादा जरूरत पड़ती है जब भी आप वेब पेन टेस्टिंग करते हैं या फिर कहीं पर पेनिट्रेशन टेस्टिंग या बग बाउंटी करते हैं तो इन सारे चीज़ों को आपको कंबाइन करके ही सब कुछ करना पड़ता है। सो बेसिकली अगर आपको बर्प सूट को सीखना है या फिर इसको मास्टरी करना है तो इसके लिए आप क्या कर सकते हैं, सिंपली इसके डॉक्यूमेंटेशन पढ़ सकते हैं या फिर इंटरनेट के ऊपर आपको बहुत सारे ऐसे फ्री रिसोर्सेस मिल जाएंगे जहां से आप इसको सीख सकते हैं। या फिर अगर आपको डीपली सीखना है तो आप कमेंट कर सकते हैं, मैं इसके ऊपर एक डेडिकेटेड वीडियो बना दूंगा जिसमें कि मैं आपको बेसिक से लेकर एडवांस तक बर्प सूट को कैसे यूज करना है, कैसे यहाँ पर सारी चीज़ें वर्क करती हैं, उन सारी चीज़ों के बारे में बता दूंगा। सो गाइस अभी हम मूव करते हैं अपने नेक्स्ट टूल के ऊपर और Wireshark को भी एक तरह का आप कंप्लीट टूल मान सकते हैं क्योंकि इसके अंदर आप MITM attack कर सकते हैं, मतलब man in the middle attacks, और उसके बाद आप इसका यूज करके नेटवर्क पेन टेस्टिंग भी कर सकते हैं। इसकी मदद से आप network troubleshooting, protocol analysis, security analysis, traffic monitoring, packet inspection, network forensic, performance testing, compliance auditing, learning and education और डिबगिंग नेटवर्क एप्लीकेशन जैसे बहुत सारे ऐसे फंक्शंस हैं जिसको कि आप परफॉर्म कर सकते हैं। मतलब सिंपली आप इसकी मदद से वाईफाई या फिर नेटवर्क से कनेक्टेड जितने भी चीज़ें होती हैं उन सारी चीज़ों के बारे में डिटेल्ड इन्फॉर्मेशन निकाल सकते हैं। और इसके अंदर हमारे पास एक और फंक्शन मिलता है जिसको कि हम बोलते हैं कैप्चरिंग लाइव ट्रैफिक। मतलब ये क्या करता है कि रियल टाइम में जो भी चीज़ें नेटवर्क के ऊपर हो रही हैं उन सबको कैप्चर करता है और उसके बाद उस डेटा को सेव करता है ताकि ऑफलाइन एनालिसिस कर सकें और उसको रिपोर्ट कर सकें। सो गाइस ये टूल भी बहुत इंपॉर्टेंट है और इसको सीखना भी ईजी है, लेकिन अगर आप न्यू बाई हैं तो अगर आप इसको ओपन करते हैं वहां पर आपको इसका इंटरफेस देख करके थोड़ा प्रॉब्लम फेस करना पड़ सकता है क्योंकि बहुत सारे लोग होते हैं इसका इंटरफेस देखकर ही घबरा जाते हैं। लेकिन कोई ना, मैं इसके ऊपर भी एक कंप्लीट वीडियो ला दूंगा जिससे कि आप इजीली सारी चीजों को समझ सकें। तो गाइज अभी हम मूव करते हैं अपने नेक्स्ट टूल के ऊपर जो कि हमारा Metasploit फ्रेमवर्क। तो बेसिकली इस टूल का काम क्या होता है कि ये यूज होता है सिस्टम हैकिंग या फिर मान लो कि एंड्रॉयड हैकिंग या फिर मान लो Android pen testing, iOS pen testing जैसे चीजों के अंदर। और ये इस तरह से काम करता है जिससे कि विक्टिम को भी पता नहीं चलता है कि आखिर उनका सिस्टम एक्सप्लॉइट हो चुका है। तो बेसिकली ये क्या करता है, एक तरह का स्क्रिप्ट राइट करता है जिसको कि आप पीडीएफ फाइल या फिर इमेज फाइल के अंदर इंसर्ट कर सकते हैं स्टेगनोग्राफी की मदद से। और अगर आपको नहीं पता स्टेगनोग्राफी क्या है तो इसके ऊपर हमने ऑलरेडी एक Playlist क्रिएट कर दिया है और वहां पर उन वीडियोस को देख करके आप जान सकते हैं कि कैसे सीक्रेट मैसेज को हाइड किया जाता है या फिर कैसे फाइल्स या फिर पेलोड्स को इंसर्ट किया जाता है एक इमेज के अंदर या फिर एक पीडीएफ के अंदर। तो सिंपल सी बात क्या है कि ये टूल बहुत ही खतरनाक है और इसको अगर आप यूज कर रहे हैं तो आप अपने सिस्टम पर ही यूज करें या फिर आप वहां पर यूज करें जहां पर आपको परमिशंस अलाउ हैं। आप कहीं पर भी दूसरे लोगों के सिस्टम पर ऐसी चीजें ना करें जिससे कि उनको भी प्रॉब्लम फेस करना पड़ सकता है और आपको भी प्रॉब्लम फेस करना पड़ सकता है। और ये वीडियो सिर्फ एक एजुकेशनल पर्पस के लिए है, आप इससे सिर्फ एजुकेशन गेन करें, आप सिर्फ सीखें कि कैसे ये चीज़ें होती है।
आप इसका कोई भी नेगेटिव यूज ना लें। और इस टूल को सीखना भी बहुत ईजी है। आपको क्या करना है, सिंपली इनके वेबसाइट के ऊपर चले जाना है और वहां से आप सारी चीज़ें सीख सकते हैं, या फिर आपको बहुत सारे ऐसे डॉक्यूमेंटेशन मिल जाएंगे इंटरनेट के ऊपर जहां से आप ये सारी चीज़ें सीख सकते हैं। और अब बात करते हैं अपने नेक्स्ट टूल के बारे में, जो कि हमारा Aircrack-ng। और बहुत सारे लोग मुझसे पूछते हैं कि कैसे वाईफाई को हैक कर सके, कैसे उसके अंदर पेनिट्रेशन टेस्टिंग कर सके। तो उन सारी चीज़ों के लिए हम यहाँ पर एक ही टूल का यूज करते हैं, जो कि हमारा Aircrack-ng। वैसे बहुत सारे ऐसे टूल्स हैं, लेकिन बेसिकली जो हैकर्स होते हैं वो Aircrack-ng को ही यूज करते हैं। और यहाँ पर आपको इसको यूज करने के लिए एक वाईफाई अडेप्टर होना चाहिए, जिससे कि आप स्कैन कर सके और अपने वाईफाई अडेप्टर को कनेक्ट करके अपने Kali Linux के अंदर उसके बाद Aircrack-ng को रन करके यहाँ से आप वाईफाई पेन टेस्टिंग या फिर मान लो कि वाईफाई हैकिंग परफॉर्म कर सकते हैं। तो यहाँ पर क्या होता है कि आपको बहुत सारे ऐसे एक्सप्लॉइट करने के ऑप्शंस मिलते हैं Aircrack-ng के अंदर, जिससे कि आप क्या कर सकते हैं, सिंपली एक पासवर्ड अटैक या फिर डिक्शनरी अटैक कर सकते हैं किसी भी वाईफाई के ऊपर। और अगर उनका वाईफाई पासवर्ड वीक रहा तो ये टूल इजीली पेनिट्रेट कर सकता है उस वाईफाई नेटवर्क को। और उसके बाद यहाँ पर एक और फंक्शन होता है जिसको कि हम एक तरह से फिशिंग अटैक बोल सकते हैं। तो यहाँ पर क्या होता है कि आप ऐसे पैकेट्स बनाकर सेंड कर सकते हैं उस यूजर के पास जिसका वाईफाई है, और वहाँ पर क्या होगा कि जो रियल वाईफाई होगा उसको हाइड करके कुछ टाइम के लिए, और वहाँ पर जो हमने क्रिएट कर रखा है मतलब जो फेक वाईफाई एड्रेस होगा वो उसके मोबाइल फोन के अंदर शो होगा। और उसके बाद जैसे ही वहाँ पर वो पासवर्ड को ऐड करेगा तो जितने भी लॉगिन्स क्रेडेंशियल हैं वो हमारे पास आ जाएंगे। तो ये चीज़ भी आपको ध्यान देना है कि आप इस चीज़ को अपने ही सिस्टम या फिर अपने ही नेटवर्क पर यूज करें और किसी को इस चीज़ से प्रॉब्लम फेस ना करने पड़े, क्योंकि ये सारी चीज़ें इलीगल है और आपको भी पता है कि किसी को भी परेशान करना बहुत ही गलत बात है। सो ये सारी चीज़ें सिर्फ आप सीखने के लिए ही देखें, किसी को परेशान करने के लिए या फिर किसी को डिस्टर्ब करने के लिए ना देखें। और अब मूव करते हैं अपने नेक्स्ट टूल के ऊपर, जो कि है नेटकैट। तो बेसिकली ये एक तरह का नेटवर्किंग टूल है जो कि यूज होता है स्कैनिंग में, पोर्ट लिसनिंग में और पोर्ट डायरेक्शन में। तो यहाँ पर ये क्या करता है कि जो भी नेटवर्क्स हैं उनके अंदर जो टीसीपी, यूडीपी या फिर यूनिक्स डोमेन है उन सारे डिटेल्स को ला करके आपको दे देता है। तो अगर आप बग बाउंटी या फिर पेनिट्रेशन टेस्टिंग कर रहे हैं तो इस टूल को यूज करना एक तरह से कंपलसरी होता है, क्योंकि ये टूल आपको इतने सारे डिटेल्स दे देता है जो कि आप ईजिली और टूल से नहीं पा सकते हैं। तो अगर आपको इसके बारे में भी सीखना है तो आप इसको भी कमेंट कर सकते हो, तो मैं आपके लिए इसके ऊपर भी एक वीडियो बना दूंगा। तो अब हम मूव करते हैं अपने एक और इंटरेस्टिंग टूल के ऊपर, जो कि है जॉन the रीपर। तो अभी जिसको Instagram हैकिंग या फिर फेसबुक हैकिंग या फिर कोई और सोशल मीडिया अकाउंट्स को हैक करना सीखना है तो उसके लिए ये टूल जानना बहुत ही जरूरी होता है, क्योंकि ये टूल यूज होता है पासवर्ड्स अटैक्स में या फिर मान लो पासवर्ड्स क्रैक करने में। तो बेसिकली इसके अंदर क्या होता है कि आपको अपने विक्टिम का इंफॉर्मेशन यूज करके उसके बारे में डिक्शनरी बनाना होता है पासवर्ड्स का, और उसको यूज करके उसके जो लॉगिन पेजेस हैं उनके ऊपर ब्रूट फोर्स अटैक करना होता है और फिर उनका जो पासवर्ड है उसको क्रैक करना होता है। तो अगर आपको इसके बारे में भी सीखना है तो मैंने इसके ऊपर ऑलरेडी एक वीडियो बना दिया है, बट वो यूट्यूब गाइडलाइंस के अगेंस्ट होने की वजह से यूट्यूब ने हमें स्ट्राइक दे दिया था और इसीलिए हमने वो वीडियो टेलीग्राम चैनल पर अपलोड कर दिया है। तो अगर आपने हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगी, आप वहां पर सिंपली क्लिक करके हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। तो अभी हम मूव करते हैं अपने नेक्स्ट टूल के ऊपर जो कि है एसक्यूएल मैप। तो ये टूल पेनिट्रेशन टेस्टर और बग हंटर के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट टूल है, क्योंकि ये टूल हैकर्स को फुल पावर देता है कि वो एसक्यूएल इंजेक्शन अटैक्स कर सकें। तो इसमें क्या होता है कि बहुत सारे वेबसाइट्स के अंदर एसक्यूएल मैप वल्नरेबिलिटीज होती हैं जो कि आप इस टूल की मदद से उनके ऊपर एक्सप्लॉइट कर सकते हैं और उन वेबसाइट्स के अंदर एक्सेस पा सकते हैं। तो इस टूल को यूज करके आप बहुत सारे पैसे भी कमा सकते हैं। तो इसके लिए आपको क्या करना होता है, सिंपली आपको एसक्यूएल इंजेक्शन अटैक्स करना होता है वेबसाइट के अंदर, और अगर आपको वल्नरेबिलिटीज मिलती हैं तो आप उसको रिपोर्ट करके वेबसाइट से बाउंटीज भी ले सकते हैं। तो अगर आपको इसके बारे में भी सीखना है तो डोंट वरी, हम यहाँ पर इसके ऊपर भी फुल सीरीज लाने वाले हैं। और अब हम मूव करते हैं अपने नेक्स्ट टूल के ऊपर जो कि है ऑटोप्सी। तो आपने कहीं ना कहीं तो सुना ही होगा कि कोई हैकर या फिर कोई टेक बंदे ने आपके कोई फ्रेंड के डिटेल्स या फिर मान लो डेटास को रिकवर कर दिया है, तो वहां पर यूज होता है ऑटोप्सी टूल। ऑटोप्सी टूल क्या करता है, बेसिकली जो डेटा डिलीटेड होते हैं उन सबको रिकवर कर देता है। तो अगर आपका कोई डेटा डिलीट हो गया है गलती से और अगर आपको उसको रिकवर करना है तो आप इस टूल का यूज ले सकते हैं। इसको यूज करना भी सिंपल है, आप सिंपली इसके डॉक्यूमेंट्री को पढ़ करके इसको सीख सकते हैं। और अब हम मूव करते हैं अपने लास्ट और सबसे इंपॉर्टेंट टूल के ऊपर जो कि है सोशल इंजीनियरिंग टूल की। तो बेसिकली ये टूल क्या करता है कि सोशल मीडिया अकाउंट्स को हैक करने में यूज होता है। तो यहाँ पर इसको यूज करने के लिए आपको क्या करना पड़ता है, सिंपली इसके डॉक्यूमेंट्रीज में जाकर इसके बारे में जानना होता है। और अगर आप वहां से भी नहीं सीख सकते तो आप कमेंट कर सकते हैं, मैं इसके ऊपर फुल वीडियो ला दूंगा। और फिर मैं आपको बता दूं कि ये टूल आखिर काम कैसे करता है। तो ये टूल क्या करता है कि एक तरह का पेजेस बना देता है, लॉगिन पेज, जिसको कि विक्टिम समझ नहीं पाता कि ये एक्चुअल पेज है या फिर फेक पेज है। और इसी तरह से इसके अंदर और भी फंक्शंस होते हैं जैसे कि ब्रूट फोर्स अटैक या फिर मान लो बहुत सारे ऐसे वेज होते हैं जिसकी मदद से आप सोशल मीडिया अकाउंट्स को हैक कर सकते हैं। तो अगर आपको सेफ रहना है इंटरनेट के ऊपर तो आपको इन सारे चीज़ों के बारे में भी थोड़ा बहुत नॉलेज होना जरूरी होता है। तो आई होप कि आपको इस वीडियो के अंदर कुछ नया सीखने को मिला होगा। और अब मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए stay safe, stay secure, thank you and happy learning.